दोस्तो मैं आज आपके लिए दुनिया के पांच सबसे खतरना कीडे मोकोडे लेकर आया हूँ जिन्ने देखने के बाद आपको उनसे दूर बाग जाना चाहिए क्योंकि ये जीव आपके लिए इतनी परिशानी खड़े कर सकते हैं जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा तो बिना किसी देरी के चलते अपनी वीडियो की तरफ दोस्तो बहले ही ये कीड़ा आपको देखने में काफी पुपसूरत लगे मगर ये उसका उल्टा है क्योंकि दोस्तो जब आप इस कीड़े को चुएंगे तो आपको एक जोर कजटका लगेगा क्योंकि इसके उपर लगेवे कांटों के उपर एक जहरीला पजारत होता है जो कि इसके कांटे से आपके शरीर में प्रवेश हो जाता है और उसके बाद वो जहर आपके शरीर के अंदर कीड़े में बदल जाता है जो एक माचिस की तिल्ली के बराबर बढ़ा हो सकता है जैपनीज माउंटेन लीच दोस्तों ये अजीब सा दिखने वाला कीड़ा आपको पत्थर या पेड़ के पत्तों पर या और कहीं भी दिख सकता है और इसका चलने का स्टाइल आप लोगों को काफी चौका भी देगा क्योंकि ये जब चलता है तो ऐसा लगता है कि ये कीड़ा डांस कर रहा हो और अगर आप जैपनीज माउंटेन से होकर गुजर रहे हो तो आपको इनसे बचकर रहना पड़ेगा क्योंकि ये आपके कपड़ों के अंदर गुश कर आपके चमडी से चिपक जाएंगे और अपना जहर भी आपके चमडी के अंदर इंजक्ट करतेंगे और जिसका अइसास आपको कुछ देर बाद महसूस होगा हंट्समैन स्पाइडर तो इस तो आपने अकसर ऐसा देखा होगा कि जादतर मकडिया अपने शिकार को पकड़ने के लिए जाल बूनती है और उसमें बैटकर अपने शिकार के आने का वेट करती है मगर ये मकडी अपने शिकार को खोजने के लिए कहीं पर भी निकल जाती है और जैसे इस मकड़ी को अपना शिकार दिखाई देता है तो ये उस पर जपट्टा मार देती है और उसके साथ-साथ ये काफी ताकतवर और तेज जपट्टा मारती है और इसके पैरों का साइज इसके शरीर से दुगना होता है जो की दोड़ते समय इसके स्क्वीड को काफी बढ़ा देते है मगर दोस्तो इसकी सबसे बड़िया बात ये है कि इस मकड़ी के अंदर ज़रा सा भी जहर नहीं होता और ये आपको डरात हो सकती है मगर आप पर जान लेवा हमला नहीं कर सकती स्कॉर्पियन फ्लाई दोस्तो आपने बिच्चु तो गाफी सारे देखे होंगे मगर ये एक तरह का उड़ने वाला बिच्चु है जी हाँ दोस्तो इसके पास एक लंबी चोच और उड़ने के लिए बड़े बड़े पंक और शिकार करने के लिए इसके पीछे एक बड़ा सा डंक भी लगा होता है जो कि एक बिच्चु के डंक के तरह दिखाई देता है और ये कीड़े लगबग आपके अंगूटे जितने इस बड़े होते हैं मगर दोस्तो इसका डंक सिर्फ आपको देखने में ही खतरनाक लगेगा क्योंकि ये इनसानों को बिल्कुल भी नुक्सान नहीं पहुचा सकता और ये कीड़े जादा तर जंगलों में ही पाए जाते है लोवा लोवा वॉम दोस्तो ये कीड़ा वेश्ट अफरीका में ही पाये जाता है जो कि मक्यों के उपर मौझूद होकर आप तक पहुँच सकता है और जब आपको मक्या काटती हैं तो ये कीड़ा उसके डंक से आपके शरीर में पहुँच जाता है और ये फिर आपके शरीर में लगबग 17 साल तक जिन्दा रह सकता है और ताजब की बात तो यह है दोस्तों कि आपको इसकी मौजूद्गी का पता बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये आपके शरीर के अंदर मौजूद है और ये आपके अंदर मौजूद तरल पदार्थों पर ही जिन्दा रह सकता है और फिर उसके बाद ये आपकी आँखों तक भी पहुंच आएगा जिसे आप आइने में भी देख सकते हैं जो कि वाकई में काफी डरावना मनजर होगा दोस्तो आशकरतों आप सबको वीडियो पसंद आई होगी तो कमेंट शक्षन में जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले जिससे मैं आप तक ऐसी और भी रोमान से बरी वीडियो लाता रह सकू और वीडियो को लाइक करना भी न भूले दन्यवाद